हाई, गागन दिसाइड फोर माई कार हेलप लाइन देखिए गाड़ी खीरने के बाद जो लोगों का पहला कंसर आता है वो होता है माईलेज बहुत कार ना ये माईलेज बड़ी कम देती है मेरी कार 14 का मैलेज दे रही है कमपनी 20-21 किमेटर की मैलेज क्लेम करती है मेरी का 17-18 की मैलेज दे रही है डीजल के अंदर जाकि कमपनी 28 किमेटर पर लीटर की मैलेज क्लेम करती है तो बड़ा डिफरेंस है इसके अंदर तो आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाला हूँ How to calculate car mileage What are the reasons of low mileage in a new car And how to improve your car mileage Whether you are owning a new car और used car अब देखिए पहला पार्ट है लेते हैं कि How to calculate car mileage बड़ा simple है car की mileage calculate करना आपको जब भी अपनी mileage calculate करनी है आप अपना car का tank फुल करवा ले और auto cut off जहां पे हो उसके बाद आगे fuel फिल ना करवाए Number 2 अपने car के जो trip meter को या तो zero कर ले या speedometer में जितने kilometers है उसको फ़ी note कर ले फिर number 3 आप car को करीब 1500 km ड्राइब करें जो भी आपकी regular conditions रहती है उसके अंदर आप चलाएं and drive it for 150 km जैसी आपकी गाड़ी 1500 km पहुच जाती है उसके बाद number 4 again go to the same petrol pump और car के tank को दुबारा फुल करवाएं और दुबारा auto cut off के बाद फुल आगे fuel ना भरवाएं उसके अंदर जितने car के अंदर liters petrol या डीजल जो भी आपकी गाड़ी है वो आती है उसको 1500 से डिवाइड करें you will get to know car mileage आपको ज़रूरत नहीं है कि आपको tank पूरा empty करवाना है उसके बाद दुबारा आपको tank फुल करवाना है you only have to drive 150 km which is considered an industry benchmark इससे आप car की mileage कर सकते हैं और number two बात कर लें देखें नहीं car के अना mileage कम क्यों रहती है देखें सबसे पहले सीज जाना ज़रूरी है जो भी आप mileage देख रहे हैं car company आप mileage claim करती है ब्रॉशर के अंदर, advertisement के अंदर it's an ARAI mileage जो claim mileage होती है वो Automotive Research Association of India जो Ministry of Heavy Industries सेट अप कर रखा है उसकी claim mileage है after doing the car emission testing अब यह जो mileage determine करते हैं वो basically simulate करते हैं Indian drive conditions को उसमें यह testing करते हैं और real life में car drive नहीं होती है उसी simulate conditions में जो भी car के emission norms आते हैं और साथ में जो mileage determine होती है वही mileage यह car company आपने ब्रॉशर में mention करती है सो अगर आप expect कर रहे हैं कि जो यह simulate conditions से real conditions से match कर जाएं तो ऐसा नहीं होता है अलग-अलग cities की अलग-अलग traffic conditions होती हैं weather conditions होती है stoppage time होता है इसी लिए ही AIRA की mileage real life mileage से match नहीं करती है अगर आपने सुना होगा आपके family में या पहले जब गाणिया रिपेर होती थी तो mechanic बोलता था बहुत कार रवा होने में time लगता है ये बात आज भी बिलकुल applicable है कार के अंदर piston होते हैं fuel lines होते हैं engine होते हैं जब आप new car drive करते हैं उसके अंदर ये सारे consumable items flow करते हैं and it takes time to accustom to the car engine या कार के अंदर जितने fuel lines है या कार के अंदर जितने भी lubrication के lines है उसमें time लगता है तो नई कार के अंदर ये बड़ा सोभाविक है कि आपकी कार की मले सोड़ी कम आएगी and it takes some time कहा ये जाता है कि तकरीबन 1000 km तक कार की मले सोड़ी कम रहेगी जैसे जैसे आप ड्राइब करते जाते हैं गाड़ी आपकी पहुच जाती है चार-पांच सेजा किलिमेटर तक then you will, car will be able to deliver you the better mileage आपकी कार अकस्टम भी हो जाती है जैसी आप कार का first oil change करवाते हैं उसके बाद कार अपनी optimum पैजाती है in terms of delivering the best mileage to you अब देखें ये तो हुआ कि कार की mileage कैसे calculate करते हैं और नई कार में mileage कम क्यों है बट जो golden question वो ये है कि how to increase the car mileage भले आपके पास new car है used car है या कई साल से आप गाड़ी चला रहे हैं मैं आपको बड़े basic और important facts and tips चेह करने वाला हूँ जिससे आप अपनी कार की mileage almost 25% to 30% increase कर सकते हैं तो देखें अगर मैं fuel की बात करूँ number one तो important ये है आप fuel कोशिश करके morning में भरवाएं या night में भरवाएं इसका reason ये है देखें fuel का density temperature से vary करती है जब temperature low होता है fuel की जो thickness है वो थोड़ी सी कम रहती है morning में या night में जिस part of day में temperature थोड़ा सा कम रहता है उस part में आप अगर fuel भरवाते हैं आपकी कार में थोड़ा सा ज़्यादा fuel आएगा और auto cut off के बार number two कभी भी fuel ना भरवाएं देखें air chamber ब्लॉक हो जाता है और उससे leakage की समस्या भी भढ़ सकती है कार की कमपनियां auto cut off देती इसलिए है कि उसके बाद fuel भरवाने की जूरत नहीं होती है कई लोगों को थोड़ी आदत होती है कि ब्रिम तक fuel भरवाएं उसका कोई फाइदा नहीं है तो जहां पे आपकी कार का fuel auto cut off हो जाए उसके बाद fuel ना भरवाएं अब मैं अगर ड्राइव की बात कर लूँ देखिए जो sudden braking होती है sudden acceleration होता है अगर को चाहिए कि suddenly मैं गाड़ी इक्तम से चला दूँ बहुत तेजी से high rpms पे या suddenly brake लगा दूँ तो उससे भी कार के fuel की wastage होती है it's a car और it's not a sports car so आपको थोड़ा सा gentle होके कार चलानी चाहिए इसके बाद जरूरी ये है कई लोगों को आदद होती है कि clutch को हर वक्त अपना left पे रखना और accelerator पे रखना इससे क्या होता है clutch plate तो बन होती होती है जिसमें खर्चा बजदा है आपकी कार की mileage भी काफी कम आती है तो ऐसा ना करें आपका left foot relax करने को है and only put it on the clutch plate when required to change gears अगर आप clutch पे पे रखेंगे और accelerator पे आप right foot रखेंगे तो आपकी कार की mileage कम होगी होगी number 3 ये है आप जो कार के gear shift करते हैं मैंने पहले बताया आपको आप बहुत ज़्यादा speed पे कर रहे हैं आप rpms बहुत high level पे लेके जा रहे हैं तो उससे भी आपकी जो कार की mileage है वो बड़ी ज़्यादा impact होगी आपको समझना होगा कि आप जो gear shift कर रहे हैं you should do it at the recommended speed number 4 red light पे आपकी कार खड़ी है तो कोशिश करें अपनी कार का ignition off कर दे idling से आपकी कार का fuel burn होता ही होता है and it does no good अगर आपकी कार का stoppage is more than one minute then please switch off the ignition do not waste fuel pollution create ना करें और अपनी कार की mileage भी अच्छी रखें और next thing is the basic checks देखें आपको समझना हो कुछ basic checks बहुत ज़रूरी है कार के चो tires है उसका air pressure ensure करें every 10 days या जब भी आपका tank full करवा रहे है whichever is earlier please ensure to get the tire air pressure checked अगर आप long distance drive कर रहे हैं suppose आप Bombay से पूने जा रहे हैं और दिली से आगरा जा रहे हैं या किसी case में if you are driving a long distance ensure करें उस distance में पहुँच के because आपकी speed ज़्यादा रहती है तो वहाँ पहुच के भी अपनी कार का tire का air pressure ज़रूर चेक कर वा ले अगर tire का air pressure ज़्यादा हुआ या कम हुआ उससे अपकी mileage पे भी impact पड़ेगा और tire का भी wear and tear होने की chances भढ़ जाती है इसके अलाबा आपको ensure करना है जो कार की alignment है वो आप ज़रूर चेक कर वा ले every 5000 km important यह है अगर alignment out of order हुई तो कार के tire तो wear out हो गए होंगे because alignment ठीक नहीं है तो tires drag out हो गए it will not rolling in a complete way which it is designed to उस कारण drag out होने कारण भी आपकी कार की mileage impact पड़ेगी और last but not the least आपके जो कार के अंदर air filter होता है उसे कोशिश करके every 10,000 km ensure to get it cleaned या आप replace करवा सकते हैं उसको air filter से आपकी जो कार की performance pick up है उस पे बहुत फरक पड़ता है और आपकी कार की mileage में भी बहुत फरक पड़ता है कुछ और reasons भी होते हैं आपके अगर आप यह सची जो follow कर लेते हैं उसके बाद भी जरूरी नहीं है क्योंकि कार की mileage बहुत बढ़ी आएंगी मैं आपसे couple of reasons और शेयर कर लेता हूं देखे कई बार ऐसा होता है जिस petrol pump से आप बार बार fuel मरवाते हैं वो fuel contaminate होता है आपने कई बार वीडियो में पड़ा होगा कि petrol pump वाले बेमानी कर रहे हैं तो वो पी possibility आप deny नहीं कर सकते हैं तो try some other petrol pump जो दूसरी चीज़ है वो है कार का जब आप AC on करते हैं हो सकता है उसके filters cloaked out हो उसके condenser cloaked out हो और जैसे आप कार का AC on कर रहे हैं सारे हो उसके कारण भी आपके कार की मलेज कमा सकती है So I hope I am able to help you out with this video अगर आपको वीडियो पसंद आता है Please do a foot for it और जो भी आपकी family friends relatives हैं उनसे ये video share करना ना भूलिए My Car Helpline channel को आपने अब तक subscribe नहीं किया है तो ये channel भी please subscribe कर लेजे Thank you